Hello friends, welcome back my YouTube channel A S flavour fusion. आज हम लेकर आए हैं नई recipe, जिसमें आपको तीन तरह का टेस्ट मिलने वाला है, समोसा, कचौरी, पकोड़े। बहुत ही आसान, झटपट से बनने वाली एकदम नई नाश्ते की recipe, जिसमें हम दो कच्चे आलू और आटे से बनाएँगे। ये बहुत टेस्टी क्रिस्पी, ये देखिए कितनी क्रिस्पी बनकर तैयार होगी। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले दो आलू कद्दूकस कर लेंगे। देखिए हमारे आलू कद्दूकस हो चुके हैं। दो तीन पानी से अच्छे से धुल लेंगे। एक झरने में इनको रख देंगे। इनका सारा पानी एक्स्ट्रा निकल जाएगा। एक बाउल में आलू ले लेंगे कद्दूकस हुए, उसी में ऐड करेंगे प्याज एक मीडियम साइज़ का, उसको बारीक स्लाइस कट कर देंगे। उनको भी उसी में ऐड कर देंगे। तीन से चार हरी मिर्च लेंगे, उनको बारीक कट कर देंगे। दो इंच अदरक का टुकड़ा लेंगे, उसको कद्दूकस कर लेंगे। हाफ स्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे। हाफ स्पून चाट मसाला ऐड करेंगे। दोस्तों, नमक हम बाद में डालेंगे क्योंकि सब्जियां पानी छोड़ देगी। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी बारीक कट किया हुआ हरा धनिया। इन सबको अच्छे से मिक्स करके रख देंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। चार लोई गेहूं के आटे की बनाकर तैयार कर लेंगे। दोस्तों, अगर आपके पास पहले से आटा हो तो उसको ही इस्तेमाल कर लेंगे, अगर नहीं है तो गूंद लें। चार रोटी बना लेंगे। अब एक लोई लेंगे, उसको सूखे आटे से लगा लगा के इसको बेल लेंगे। एक बड़ी रोटी बना लेंगे। इसको रोटी से बड़ी बेल लेंगे और इसको बारीक रखेंगे। देखिए मैंने सभी रोटियां बनाकर तैयार कर ली है। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। एक रोटी लेंगे, वन स्पून टमाटो सॉस डालिए या चटनी डालिए या हरी चटनी ऐड करें। इसको अच्छे से फैला लेंगे। इमली की चटनी ली है, आप इसको टमाटो सॉस भी ले सकते हैं या हरी चटनी भी ले सकते हैं। इसको अच्छे से फैला देंगे। टू स्पून भरकर आलू का मिक्सचर लगाएंगे, इसको भी फैला लेंगे। दोस्तों, अब इसके ऊपर एक रोटी रखिए और हाथों से उसे ऊपर से बराबर कर लीजिए। अब मैंने यहाँ हरी चटनी ली है, इसको अच्छे से लगाएंगे। हरी चटनी आप टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं, कम ज़्यादा। इसके ऊपर भी आलू का मिक्सचर लगाएंगे, दो तीन चम्मच। इसको अच्छे से फैला देंगे। अब इसके ऊपर भी एक रोटी रखेंगे और टमाटो सॉस लगाएंगे और आलू का मिक्सचर लगाएंगे। चारों ओर से कवर कर देंगे।
अब इसे दूसरी रोटी से कवर कर देंगे। इस तरह हमने एक के ऊपर एक रोटी लगाए और इसको चारों तरफ से अच्छे से दबा देंगे। एक झरनी लेंगे, उसमें ऑयल लगा देंगे, अच्छे से इसमें ऑयल से कवर कर देंगे। अब इसके ऊपर रोटी रख देंगे। हाई फ्लेम पर एक बर्तन रख देंगे, उसमें दो गिलास पानी ऐड करेंगे, उसको उबाल लेंगे। के ऊपर ये झरनी रख देंगे और इसको कवर कर देंगे। 10 से 12 मिनट इसको स्टीम कर लेंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। इसके लिए एक घोल तैयार कर लेंगे। दो स्पून भर के मैदा लेंगे, उसमें हाफ स्पून नमक ऐड करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे दो से तीन मिनट तक। देखिए हमारा मिक्सचर भी रेडी है। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। देखिए हमारा अच्छे से स्टीम हो चुका है। चलिए इसको निकाल लेते हैं और इसके पीसेस कट कर लेंगे। मैं इसके आठ भाग कर रही हूँ ट्रायंगल शेप में। आप कोई सा भी शेप दे सकते हैं। बिना फ्राई करे भी बहुत टेस्टी लगते हैं। इनको दो से तीन दिन स्टोर भी कर सकते हैं। चलिए इनको फ्राई करते हैं। हाई फ्लेम पर कढ़ाई रख देंगे, उसमें दो कप ऑयल ऐड करेंगे, इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। इसमें ये पीसेस डालिए और अच्छे से डीप कर लेंगे। को ऑयल में ऐड कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे दो से तीन मिनट तक, जब तक ये हल्का सा ब्राउन कलर ना आ जाए। को अलटते पलटते दोनों साइड से फ्राई होने देंगे दो से तीन मिनट तक, जब तक इसमें ब्राउन कलर ना आ जाए। बहुत कम तेल में क्रिस्पी हो जाते हैं। ये देखिए हमारे क्रिस्पी हो चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे। गेहूं के आटे से बना है, इसलिए बहुत हेल्दी है और समोसा कचौरी पकोड़े से कहीं ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी है। बनाना भी बहुत आसान है और इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, यकीनन आप सबको पसंद आने वाला है। चलिए इनको हरी चटनी के साथ सर्व करेंगे। प्लीज़ अगर आपको ये recipe पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।